हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है मनोविज्ञान की इस क्लास में। और आज की क्लास में हम बात करेंगे intelligence test के बारे में। इससे पहले की वीडियोस में हमने दो प्रैक्टिकल को कवर किया है, जिसमें पहला है personalitytest और दूसरा है इमोशनल मैच्योरिटी स्केल। तो अगर आपने वह वीडियोस ना देखे हों और आपको जानना है कि प्रैक्टिकल हम कैसे करते हैं, प्रैक्टिकल फाइल कैसे बनाते हैं, प्रैक्टिकल में एग्जामिनर कैसे क्वेश्चन पूछते हैं, तो आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास वैसे तो सभी स्टूडेंट्स के लिए इम्पॉर्टेंट है, बट ऐसे स्टूडेंट्स जिनके सिलेबस में इंटेलिजेंस का टेस्ट है, इंटेलिजेंस का प्रैक्टिकल है, उनके लिए यह क्लास काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। तो आप सबसे पहले प्रैक्टिकल फाइल में ऊपर हेडिंग डालेंगे बुद्धि परीक्षण या intelligence test. उसके बाद बुद्धि के बारे में यहाँ पर एक इंट्रोडक्शन देंगे। यहाँ पर मैं सिर्फ बताता चलूँगा, क्योंकि अगर आपको बुद्धि से रिलेटेड कंप्लीट जानकारी चाहिए तो आप प्लेलिस्ट में जाकर जनरल साइकोलॉजी की जो प्लेलिस्ट है वहाँ पर जाकर आप बुद्धि के वीडियोस देख सकते हैं। आप यहाँ पर बुद्धि के बारे में बुद्धि की परिभाषाओं को लिख देंगे कुछ, आप स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा। फिर आप बुद्धि लब्धि का संप्रत्यय लिखेंगे। उसके बाद आप इस चार्ट को चाहे तो अपने फाइल के जो लेफ्ट साइड वाइट पेज है उसमें बना सकते हैं, या राइट साइड में भी बना लेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। देन आप बुद्धि के कुछ सिद्धांत के बारे में यहाँ पर बता देंगे, जैसे स्पेयरमैन का सिद्धांत, फिर बुद्धि के कुछ निर्धारक बताए गए हैं, उनको आप यहाँ पर लिख देंगे। और उसके बाद अब हम आ जाते हैं अपने क्वेश्चनायर पर। तो यहाँ पर आपको बुकलेट दिखाई दे रहा है। इस बुकलेट में कुछ प्रश्न दिए गए हैं और उन प्रश्नों को आपको पढ़ना है। उसके बाद आपको जो आंसर शीट है उसमें रिस्पॉन्स करना है। उसके पहले मैं बता दूं, यह क्वेश्चनायर प्रोफेसर एस के पाल और प्रोफेसर के एस मिश्रा के द्वारा बनाया गया है और इसका पूरा नाम है टेस्ट ऑफ जनरल इंटेलिजेंस।
इसका प्रकाशन नेशनल साइकोलॉजिकल कारपोरेशन आगरा के द्वारा किया गया है और अगर आप कॉमर्शियल पर्पज़ से इसका यूज़ करना चाहते हैं तो आपको नेशनल साइकोलॉजिकल कारपोरेशन आगरा के द्वारा इसको परचेज करना पड़ेगा। यहाँ पर इस वीडियो में इस क्वेश्चनायर का यूज़ मात्र उन विद्यार्थियों को जानकारी प्रदान करना है जो कोविड के कारण कॉलेज नहीं आ पा रहे हैं और प्रैक्टिकल क्लास नहीं कर पा रहे हैं। तो इस प्रैक्टिकल से रिलेटेड कुछ सामान्य निर्देश दिए गए हैं, आप उन्हें पढ़ेंगे ध्यानपूर्वक। इसमें बताया जा रहा है कि इस पूरे टेस्ट में छः परीक्षण हैं, छः सब टेस्ट हैं और हर टेस्ट में दस क्वेश्चंस हैं और एक एक क्वेश्चन के चार चार विकल्प दिए गए हैं। उन विकल्पों में से आपको सही विकल्प का चुनाव करना है और जो आपकी उत्तर पुस्तिका है उसमें आपको उसको उत्तर देना है। और ये छः परीक्षण आपको 24 मिनट में करने हैं। प्रत्येक 10 क्वेश्चन के लिए आपको 4 मिनट का समय दिया जाएगा। तो यहाँ पर इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको एग्जाम्पल्स जो दिए गए हैं बुकलेट में उसको ही बताऊंगा। जैसे कि पिछली वीडियोस में मैं पूरे क्वेश्चंस के बारे में आपको एक जानकारी दे देता था, तो वो चीज़ यहाँ पर नहीं होगी, क्योंकि अगर मैं क्वेश्चंस के बारे में आपको जानकारी दूंगा तो इससे आपको आंसर का कुछ हिंट लग जाएगा, आंसर के बारे में पता चल जाएगा। और अगर आप आंसर मेरे द्वारा जान जाते हैं तो जो आपका intelligence test है, जो intelligence test का उद्देश्य है वह पूरा नहीं होगा और आपकी बुद्धि के बारे में सही जानकारी नहीं प्राप्त होगी। तो आप यहाँ एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझें और फिर खुद से इस प्रैक्टिकल को करने की कोशिश करें। जैसे यहाँ पर जो पहला परीक्षण है, जो पहला सब टेस्ट है, उसमें शब्दों के अर्थ बताना है आपको। जैसे एक शब्द दिया रहेगा और उस शब्द से मिलते जुलते कई अर्थ दिए रहेंगे और उसमें सबसे सही अर्थ कौन सा है उस अर्थ का आपको चुनाव करना रहेगा। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है कि एक वर्ड दे दिया गया आपको स्थायी, अब उसके चार ऑप्शंस हैं। अब चारों ऑप्शन में से जो सबसे सही मीनिंग बताता हो स्थायी का, उसको आपको चुनना है। तो स्थायी उसके पहला ऑप्शन है चिरकालिक, दूसरा प्राचीन, तीसरा अपरिवर्तनीय और चौथा है टिकाऊ। तो स्थायी का अर्थ क्या निकलता है यहाँ पर, तो हम अगर इसको देखते हैं तो हमें पता चलता है जो टिकाऊ वर्ड है वह स्थायी का सबसे सही अर्थ है। तो आप जो घा है, ऑप्शन घा है, उसको अपने बुकलेट में, उसको अपने आंसर शीट में वहाँ पर लिख देंगे घा, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर पहले से लिखा हुआ है।
इसी प्रकार परीक्षण एक में ये आगे के कुछ क्वेश्चंस हैं, इनको आपको देखना है, पढ़ना है और फिर इनके आंसर आंसर शीट में आपको लिखने हैं। फिर अब हम आते हैं परीक्षण दो पर। परीक्षण दो में विश्लेषणात्मक चिंतन से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं। जैसे यहाँ पर देखें, एग्जाम्पल दिया गया है, फल का जो संबंध बीज से है तो उंगली का वह संबंध किससे है? तो फल के अंदर बीज रहता है और उंगली के अंदर क्या रहता है? तो आप देखेंगे पहला ऑप्शन दिया है खाल, दूसरा खून, तीसरा हड्डी, चौथा नाखून। तो उंगली के, आपका जो उंगली है उसके अंदर क्या है? हड्डी है। तो आपका ऑप्शन गा यहाँ पर सही होगा। इसी प्रकार परीक्षण दो से रिलेटेड जो बाकी क्वेश्चंस हैं उनको भी आप हल करेंगे। यहाँ पर देखें परीक्षण दो से रिलेटेड यहाँ पर दस क्वेश्चन दिए गए हैं, इनको भी आप एक एक करके यहाँ से आंसर देखेंगे और फिर उस आंसर को आप अपने आंसर बुकलेट में जो आपका उत्तर पुस्तिका है उसमें रिस्पॉन्स करेंगे। अब हम आते हैं अपने तीसरे परीक्षण पर। तीसरे परीक्षण में जो क्वेश्चन का एक मेथड है वह भिन्न पद आपको ढूंढना है। यहाँ पर प्रत्येक सदस्य में पाँच वर्ड दिए रहेंगे और उस पाँच वर्ड्स में से दो वर्ड ऐसे रहेंगे जो भिन्न रहेंगे, यानी तीन वर्ड एक जैसे और दो वर्ड थोड़ा सा उनसे डिफरेंट रहेंगे। तो उन दो वर्ड्स को आपको खोजना है और फिर आपको एक बार फिर से उत्तर पुस्तिका में उनको वहाँ पर लिखना है। तो जैसे यहाँ पर देखें जो क्वेश्चन दिया गया है वह है मक्खी, मच्छर, हैजा, तपेदिक, चेचक। तो आप देख रहे हैं कि जो मक्खी और मच्छर है ये तो कीट पतंगे हो गए और बाकी हैजा, तपेदिक, चेचक ये बीमारियों के नाम है। तो बाकी तीन एक जैसे हैं और दो डिफरेंट हैं। तो वो दो कौन से हैं? का और खा। तो आप उत्तर पुस्तिका में वहाँ पर परीक्षण संख्या तीन के अंतर्गत का और खा फिल करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं कि पहले से ही फिल है यहाँ पर। जो बाकी क्वेश्चंस हैं उनको आपको रिस्पॉन्स करना है, यानी उनका आंसर आपको देना है। जैसे यहाँ पर आप देखें परीक्षण तीन में क्वेश्चंस दिए गए हैं और अब इन पांच ऑप्शंस में से दो जो डिफरेंट हैं उनको आपको ढूंढना है और फिर आंसर बुकलेट में जाकर वहाँ पर रिस्पॉन्स करना है। जो परीक्षण चार है वह संख्या योग्यता से संबंधित है। यहाँ पर आपको एक नंबर सीरीज़ दिया जाएगा, संख्याओं की एक श्रृंखला दी जाएगी और उसमें जो अगली संख्या रहेगी वह गैप रहेगा या बीच की संख्या में गैप हो सकता है और उस गैप में कौन सी संख्या लिखी जाएगी उसको आपको खोज निकालना है। जैसे यहाँ पर जो एग्जाम्पल है उसमें एक तीन पाँच सात, अब आपको बताना है कि अगली संख्या कौन सी हो सकती है। तो आप देखें तो यहाँ पर एक है और फिर एक के बाद तीन आ रहा है, यानी दो का गैप है, और फिर तीन के बाद पाँच आ रहा है, फिर दो का गैप, पाँच के बाद सात आ रहा है, फिर दो का गैप, और फिर सात के बाद क्या आएगा, तो दो दो का गैप हो रहा है तो हम दो गैप आगे भी कर देंगे तो नौ आ जाएगा। तो आपका जो आंसर है वह नौ होगा। इसी प्रकार आपको परीक्षण चार से संबंधित अन्य प्रश्नों के भी उत्तर देने हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर दिया गया है। अब इन प्रश्नों के उत्तर भी आपको उसी प्रकार से देने हैं।
तो अब हम बात करते हैं परीक्षण पाँच के बारे में। परीक्षण पाँच में जो क्वेश्चंस हैं वो कोडिंग डिकोडिंग से रिलेटेड है। तो जो स्टूडेंट्स अगर किसी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, किसी कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम की, तो उनके लिए यहाँ पर थोड़ा सा इजी रहेगा इसको सॉल्व करना। जैसे यहाँ पर आप देखें तो कुछ वर्ड दिए रहेंगे और उस वर्ड के आधार पर एक नया वर्ड बना और वह किस नियम के आधार पर बना उसको आपको जानना है। जैसे यहाँ पर जो एग्जाम्पल दिया गया है वो है कॉल का संकेत बी बी के एम हो। जो कॉल है, call equal to B B K M, तो के बी एस एफ किस शब्द का संकेत होगा? मतलब ये नहीं पूछा जा रहा है कि इसका क्या होगा, के बी एस एफ का क्या होगा नहीं पूछा गया है, ये पूछा जा रहा है कि के बी एस एफ किसका संकेत होगा। जैसे बी बी के एम का संकेत कॉल है तो उसी प्रकार के बी एस एफ का संकेत क्या होगा। तो अब एक बार इसको थोड़ा सा इसके पीछे का नियम समझने की कोशिश करें। जैसे यहाँ
जैसे यहाँ पर बताया गया कि जो सी ए डबल एल है उसको आप बी बी के एम लिख सकते हैं। तो हम देखते हैं कि किस नियम से कॉल को बी बी के एम लिखा गया। तो आप देखें तो सी में पहले एक माइनस किया गया तो बी आ गया, फिर ऊपर ए में एक प्लस किया गया तो फिर से बी आ गया, फिर एल है, एल में एक माइनस किया गया तो के आ गया, और फिर एल में एक प्लस किया गया तो एम आ गया। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सबसे पहले माइनस वन मतलब एक पीछे चला गया, फिर दूसरे लेटर में प्लस वन हो गया, एक लेटर आगे बढ़ गया, फिर तीसरे में माइनस वन हो गया यानी एक लेटर पीछे हो गया, और फिर चौथे में प्लस वन
एक लेटर फिर से आगे। तो आगे यहाँ पर अब दूसरा वर्ड तो दे दिया गया है और पहला वर्ड पूछा गया है कि पहला वर्ड क्या था कि उस वर्ड से ये दूसरा वर्ड बना, के बी एस एफ किससे बना। तो हमें नियम पता है कि सबसे पहले माइनस वन हुआ था, तो किसमें से माइनस वन किया गया कि के आया। तो यहाँ पर ऊपर एल होगा, क्योंकि एल में से अगर हम एक माइनस करेंगे तो के आ जाएगा। दूसरा जो लेटर है उसमें अगर हम नियम के अनुसार देखें तो प्लस वन है, तो हम किस लेटर में प्लस वन करें कि बी आ जाए, तो हम ए में प्लस वन करेंगे तो बी आ जाएगा, तो दूसरे में ए हो जाएगा। तीसरे में फिर से एक माइनस किया गया है, तो हम किस में से एक माइनस कर दें कि एस आ जाए, तो हम टी से एक माइनस करेंगे तो एस आ जाएगा। और लास्ट में फिर से प्लस वन है, तो हम किस लेटर में प्लस वन करें कि एफ आ जाए, तो हम ई में प्लस वन करेंगे तो एफ आ जाएगा। तो आपका जो पूरा लेटर निकल के आ गया वो क्या हो गया, लेट, एल ए टी ई से के बी एस एफ वर्ड बना।
इसी प्रकार आगे के भी क्वेश्चंस हैं, जैसे यहाँ पर मैं जो 42 क्वेश्चन है उसको बता देता हूँ, क्योंकि अभी 41 वाला क्वेश्चन आप देख ही चुके हैं, जो एग्जाम्पल था उससे ही संबंधित है। 42 में जैसे पूछा गया है सी ए पी का संकेत सूत्र है तीन एक सोलह, तो सी आप अगर अल्फ़ाबेट में देखें तो सी कितने नंबर पे आता है, ए बी सी तीसरे नंबर पे, और ए पहले नंबर पे, और पी आता है सोलहवें नंबर पे। तो जिस तरह सी ए पी का सूत्र है तीन एक सोलह, तो यहाँ पर ट्रांसफ़र का मतलब T R A N S F E R का संकेत सूत्र क्या होगा, तो इसको आप आसानी से लिख सकते हैं। मैं यहाँ पर एक ही क्वेश्चन बताऊंगा, क्योंकि अगर मैंने इससे ज़्यादा बताया तो फिर आपका जो स्कोर है वो आपका ना होकर मेरा स्कोर निकल आएगा यहाँ पर।
तो अब हम बात करते हैं परीक्षण छः की, लास्ट परीक्षण के बारे में। यहाँ पर आपको दो कथन दिए जाएंगे और उन कथनों का एक निष्कर्ष दिया जाएगा। आपको यह देखना है कि जो दोनों कथन है और जो निष्कर्ष है उन दोनों कथनों से निकलकर बाहर आया, तो जो निष्कर्ष है क्या वह दोनों कथनों को पूर्ण कर रहा है, दोनों कथनों से संबंधित है। अगर वह दोनों कथनों से संबंधित है तो आप सही का टिक लगाएंगे, और अगर जो निष्कर्ष है वह दोनों कथनों पर आधारित नहीं है तो आप वहाँ पर क्रॉस का निशान लगाएंगे। जैसे यहाँ पर दिया गया है कि कुछ जंतु बुद्धिमान होते हैं, दूसरा कथन है राजनीतिज्ञ अधिक बुद्धिमान होते हैं, और जो निष्कर्ष है वह है राजनीतिक बुद्धिमान सामाजिक जंतु है। तो जो निष्कर्ष है वह संबंधित नहीं है, क्योंकि राजनीतिक जंतु नहीं होते हैं, वह जीव होते हैं, वो कोई जानवर तो है नहीं, तो इसलिए यह गलत हुआ।
इसी प्रकार मैं एक और क्वेश्चन का आंसर आपको बता देता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि आप लोग को प्रॉब्लम हो सकती है ऐसे क्वेश्चन को फेस करने में। तो जैसे परीक्षण छः में यहाँ पर जो क्वेश्चंस दिए गए हैं उसमें आप देखें 51 नंबर क्वेश्चन है, डायनासोर आजकल अस्तित्वहीन है। ये पहला कथन हो गया। दूसरा कथन है, डायनासोर एक विशालकाय सरीसृप जंतु था और निष्कर्ष है कि अनेक वर्ष पूर्व बहुत बड़े सरीसृप जंतु मर गए थे। तो जो दोनों कथन है कि डायनासोर आजकल अस्तित्वहीन है, सत्य बात है कि डायनासोर आजकल नहीं पाए जाते हैं और डायनासोर क्या थे, एक विशालकाय सरीसृप थे। अगर आप बायोलॉजी के स्टूडेंट होंगे तो आपको पता होगा कि जो डायनासोर वो सरीसृप में आते हैं, वो रेंगने वालों में आते थे। तो डायनासोर एक विशालकाय रेंगने वाले जंतु थे जो कि आज अस्तित्वहीन है। तो जो निष्कर्ष है कि अनेक वर्ष पूर्व बहुत बड़े सरीसृप जंतु मारे गए थे, या ऊपर के दोनों कथनों से संबंधित है, उनको पुष्ट कर रहा है। तो इसलिए आप यहाँ पर सही का टिक करेंगे। बाकी क्वेश्चंस के आंसर आप खुद अपने अनुभव और अपने विवेक के आधार पर देंगे।
तो आप सभी ने अपने आंसर बुकलेट पर कुछ इस तरीके का अब तक रिस्पॉन्स कर लिया होगा। ये लास्ट ईयर स्टूडेंट का रिस्पॉन्स शीट है, तो आपको इसको मैच नहीं करना है, इससे बस एक आइडिया लेना है कि ऐसे ही रिस्पॉन्स करना है, ठीक। और फिर जो ये फ्रंट पेज है इसका, उस पर आप अपने डिटेल्स फिल कर देंगे। तो आंसर बुकलेट को कंप्लीट फिल करने के बाद अब आप स्कोरिंग पेज पे आ गए हैं और आप खुद से ईमानदारी दिखाएंगे। ऐसा नहीं करेंगे कि अब आप यहाँ से आंसर देख के फिर अपने बुकलेट में सही आंसर लिख रहे हैं। अगर ऐसा करेंगे तो आपको आपका अपना इंटेलिजेंस लेवल, जो सच में आपका इंटेलिजेंस लेवल है, वह आपको नहीं पता चलेगा। तो यहाँ पर अब आप देखें कि जो टेस्ट वन है, जो परीक्षण संख्या एक था, उसमें अगर आपने पहले पर पहले क्वेश्चन में घा पे टिक किया है या घा उत्तर दिया है तो आप एक नंबर देंगे। फिर दूसरे पे अगर बी या खा पे दिया है तो एक नंबर देंगे। इसी प्रकार आप पूरे टेस्ट को चेक करेंगे। फिर सेकेंड टेस्ट में भी ऐसे ही क्वेश्चन नंबर ग्यारह जो सेकेंड टेस्ट के अंतर्गत है, उसमें अगर आपने सी रिस्पॉन्स किया है तो एक नंबर, बारह पे सी तो एक नंबर, तेरह पे बी तो एक नंबर, चौदह पे अगर आपने घा या डी रिस्पॉन्स किया है तो एक नंबर देंगे। इसी प्रकार आप टेस्ट थर्ड पे आ जाएंगे, परीक्षण संख्या तीन पे आ जाएंगे और वहाँ पे जैसे दो ऑप्शन थे, आपको दो दो ऑप्शन चूज़ करना था, तो अगर आपका एक ऑप्शन सही एक ऑप्शन गलत आ रहा है तो आप क्या करेंगे, उसको फिर हाफ मार्क्स देंगे, आधे आधे नंबर देंगे। जैसे मान लीजिए कि आपने जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है उसमें एक में तो आंसर आपने घा दिया है और एक में आपने आंसर दे दिया है का,
तो ये तो गलत हो गया, एक गलत एक सही। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप आधे नंबर देंगे। अगर दोनों गलत है तो जीरो, कोई नंबर नहीं रहेगा, और अगर दोनों सही है तो फिर एक नंबर। इसी प्रकार टेस्ट संख्या चार, परीक्षण चार में भी ऐसे ही रिस्पॉन्स करेंगे। आप यहाँ से कंप्लीट इसको मैच कर लेंगे अपने बुकलेट से, जो आपका रिस्पॉन्स शीट रहा है, आंसर शीट, उससे इसको मैच कर लेंगे और ईमानदारी के साथ अपनी स्कोरिंग करेंगे। और जो भी आपका स्कोर आ रहा है उसको आप अपने आंसर बुकलेट के फ्रंट पेज पर यहाँ पर लिख देंगे कि आपका पहले परीक्षण में इतना स्कोर, दूसरे में कितना, तीसरे में कितना, और सब यहाँ पर लिखने के बाद टोटल आप स्कोर यहाँ पर लिख देंगे कि कुल प्राप्तांक जितना भी आपका आया। फिर अब आप क्या करेंगे, अब यहाँ से हम एक बार फिर से मैनुअल की तरफ चलेंगे और वहाँ पर देखेंगे जो आपका प्राप्तांक आ रहा है, जैसे इस स्टूडेंट का प्राप्तांक 49 आ रहा है, तो 49 के अकॉर्डिंग हम कैसे उसकी बुद्धि लब्धि को जान सकते हैं।
तो जो भी आपका स्कोर आया है उस स्कोर के आधार पर हम परसेंटाइल निकालेंगे। तो जैसे यहाँ पर देखें कि अगर आपका स्कोर 11 या उससे कम आ रहा है तो आपका जो परसेंटाइल होगा वो P1 होगा। अगर आपका स्कोर 15 के आसपास में आ रहा है तो आपका परसेंटाइल P5 होगा। और स्कोर अगर 18 के आसपास में आ रहा है, जैसे अगर 17 आ रहा है या 19 आ रहा है, तो आपका स्कोर P10 होगा। तो इसी प्रकार आप अपने स्कोर का परसेंटाइल निकाल लेंगे और परसेंटाइल निकालने के बाद फिर हम इस स्कोर को और परसेंटाइल निकालने के बाद आप उस परसेंटाइल को अपने आंसर बुकलेट पर लिख देंगे। फिर हम अब स्कोर को, जो स्कोर आया है उसको हम आईक्यू चार्ट में देखते हैं कि हमारा उस स्कोर के अकॉर्डिंग आईक्यू कितना है। तो यहाँ पर हम इस चार्ट में देख रहे हैं कि अगर आपका स्कोर 11 आ रहा है तो इसका मतलब है कि जो आपका आईक्यू है वो 63 है। जैसे जो हमने आंसर बुकलेट देखा था उसमें जो स्कोर था वह था 49, तो 49 का अगर हम देखें तो आईक्यू है 132। अब जो भी आपका आईक्यू आया उस आईक्यू को आप जो आईक्यू चार्ट है जो आपने अपने प्रैक्टिकल फाइल में बना रखा है उस चार्ट से आप अपने आईक्यू को मैच करेंगे और उसके आधार पर फिर अपने आईक्यू की आप व्याख्या करेंगे। तो अगर हम उनचास स्कोर की बात करें जो यहाँ पर 32 आईक्यू आ रहा है, तो 32 को अगर हम उस चार्ट में देखें, यहाँ पर आपको चार्ट दिखाई दे रहा है, इस चार्ट में देखें तो इसका अर्थ क्या है कि जो प्रयोज्य है, जो परीक्षार्थी है, उसका आईक्यू
अतिश्रेष्ठ स्तर का है। इसी प्रकार आप अपने आईक्यू को यहाँ से देखेंगे और उस आईक्यू के आधार पर आप उसका अर्थ निकालेंगे। तो यहाँ से अब आप आगे लिखना स्टार्ट करेंगे, जैसा आपने पिछले दो प्रैक्टिकल में किया है कि सबसे पहले हम उद्देश्य लिखते हैं कि प्रयोज्य या परीक्षार्थी के बुद्धि का मापन करना। उसके बाद आप लिखेंगे परीक्षण संचालन हेडिंग डालेंगे, या जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं टेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन हेडिंग डालेंगे, और जो आप लास्ट दो प्रैक्टिकल से करते आए हैं वही चीज़ें करेंगे। प्रयोज्य परिचय में आप ये सारी इन्फॉर्मेशन लिखेंगे और फिर परीक्षण सामग्री जो कि आपने यहाँ पर डॉक्टर एस के पाल और डॉक्टर के एस मिश्रा द्वारा निर्मित प्रश्नावली को यूज किया है तो उसका डिटेल देंगे यहाँ पर। फिर पेपर पेंसिल और आगे प्रारंभिक अवस्था आप लिख लेंगे। निर्देश सामने पृष्ठ पर दिया हुआ है, जो बुकलेट है उसके सामने पृष्ठ पर निर्देश दिया हुआ है, आप वहाँ से इसको लिख लेंगे या यहाँ से भी लिख सकते हैं। देन प्रक्रिया आप नोट कर लेंगे यहाँ से। फिर परिणाम, जो आपका परिणाम आया आप टोटल स्कोर लिखेंगे, फिर परसेंटाइल में लिखेंगे उसको, और फिर आईक्यू आपका कितना आया और आईक्यू जो आया उसका एक्सप्लेनेशन कितना है, अतिश्रेष्ठ है या लो लेवल का है या सामान्य स्तर का है, जो भी है आपका वो यहाँ पर लिख लेंगे। अब हम आते हैं विवेचना पर। तो यहाँ पर हमने जो प्रयोज्य लिया उसका जो आईक्यू था वो 132 आया था, और 132 जो कि अतिश्रेष्ठ बुद्धि के अंतर्गत आता है। तो हम कह सकते हैं यहाँ पर आप विवेचना इस प्रकार लिखेंगे, अगर आपका आईक्यू एवरेज से एबव आ रहा है, अतिश्रेष्ठ स्तर का आ रहा है, तो आप कैसे लिखेंगे कि उपरोक्त परीक्षण में प्राप्त प्राप्तांकों की निर्देशिका के अनुसार गणना की गई, जिसमें यह ज्ञात हुआ कि प्रयोज्य की बुद्धि लब्धि अतिश्रेष्ठ आती है या प्रयोज्य की बुद्धि लब्धि अतिश्रेष्ठ है, जिससे हम यह कह सकते हैं कि प्रयोज्य या परीक्षार्थी किसी भी समस्या का समाधान शीघ्रता से कर लेता है, वह तर्कपूर्ण चिंतन करने में सक्षम है और वह नई परिस्थितियों के साथ काफ़ी तीव्रता से सामंजस्य बिठा लेता है। उसके बाद आप आगे लिखेंगे कि प्रयोज्य के अंदर लक्ष्य को लेकर अनुकूलनशीलता तथा मौलिकता पाई जा सकती है और उसके अंदर सूझ की मात्रा अधिक होती है।
तो ये तो हो गया जिनका आईक्यू लेवल श्रेष्ठ या अतिश्रेष्ठ में आ रहा है। जिनका आईक्यू लेवल सामान्य स्तर का आ रहा है वह क्या लिखेंगे कि प्रयोज्य का जो आईक्यू लेवल है वह सामान्य स्तर का है, इसीलिए वह कोई भी कार्य जो करता है वह सामान्य रूप से करता है, उसका जो परफॉर्मेंस रहता है वो एवरेज परफॉर्मेंस रहता है, सामान्य स्तर का उसका कार्य निष्पादन रहता है। फिर अगर हम बात करें लो लेवल आईक्यू की, तो जिनका आईक्यू औसत से कम है या काफ़ी कम है, तो वहाँ पर ऐसे स्टूडेंट्स लिखेंगे कि प्राप्त प्राप्तांकों के आधार पर हम यह कह सकते हैं कि जो परीक्षार्थी की बुद्धि लब्धि है वह सामान्य से कम स्तर की है या मंद बुद्धि की है या जो भी आपका आया हो रिजल्ट। और इस आधार पर जो प्रयोज्य की किसी भी समस्या समाधान करने की क्षमता है वह बहुत ही कम है, वह किसी भी समस्या को बहुत शीघ्र नहीं समाधान कर पाता है, उसमें काफ़ी समय लगा देता है और वह नई परिस्थितियों में भी आसानी से अपने आप को ढालने में असक्षम होता है और नई परिस्थितियों से घबराता है, वहाँ पर अपने आप को सामंजस्य बिठाने में असमर्थ पाता है। तो इस तरीके से यह प्रैक्टिकल यहाँ पर समाप्त होता है। कोशिश की गई है कि आपको सभी इन्फॉर्मेशन दी जाए, फिर भी अगर कोई इन्फॉर्मेशन बचती है तो आप हमें कमेंट के द्वारा पूछ सकते हैं। धन्यवाद।